हर हर महा देगी। दोस्तों आज भी बाजार जो है अच्छा खासा नीचे गया, थोड़ा सा दुविधा वाला चार्ट आज बना बाजार में, आप देखेंगे जो चार्ट बना था भी हम चार्ट पर डिसकस भी करेंगे, क्या है कि पहले तो बाजार जो है वो उपर की तरफ भाग गया, और उपर भागने के बाद क्या हुआ, फिर एक आएक एक सार फावल हुआ, बहुत ही खतरना की एक वन साइड़ मोवेंट में नीचे की तरफ बाजार चला गया, क्लोजिंग आप देखेंगे, तो बैक निफ्टी की फ्लोजिंग हुई है, एक क्यावन हजार च खतरना को चुगा है न, मिडल इस्ट में जो ये लडाईयां चल रही है, इसराइल वैसे इरान हो गया, लेमनान हो गया, ये सब क्या है थोड़ा सा टेंशन क्रियेट कर रहे हैं, अब इरान के साथ अगर ये लडाईयां चालू हो गई, और अच्छा खासा इसराइल ने ब कार हो गए, तो आगे जाके क्या होगा, वो उसे अगर मौका मिलेगा भी बाहर तेल बेचने का, तो उसके पास रिजर भी नहीं होंगे, तो बेचेगा क्या, तो थोड़ा सा ये मिडल इस्ट वाला जो बबाल चल रहा है, इससे न, सेंटिमेंट मार्केट के थोड़ा खरा समहला किसने, समहला क्या बाजार तो नीचे ही चल गया न, लेकिन फिर भी जो हमारे DII's है, DII जो है, इन्होंने बाइंग की है कितनी जी, ये 8900 करोड की तो इन्होंने बाइंग कर ली है, ठीक, तो आल्मोस्ट ये कवर कर रहे हैं, FII जो सेल कर रहे हैं, उसको ये बाई कर के DII है, हमारे जो DII है, ये इसको कवर कर रहे है, बट फिर भी क्या है, मार्जिन थोड़ा जादा रहता तो बाजार गिरता है, क्योंकि वांसाइड जब सेलिंग चाल हो जाती है, तो बाजार आटमेटिं मिच आएगा, थोड़ा साम चार्ट पे चल के देख लेते हैं, क् आप क्या देखेंगे, वीकली चार्ट तो हमारा वैसे ही बना हुगा है, आप देखेंगे यहां, देखेंगे, अच्छा खासा मोमेंट जो है, आप आप आज का लो, अगर देखेंगे आप, तो लो जो हो गया है, वो बन गया है 15347 का, ये इस वीक का, जो करेंट वीक चल हो रहा है, इसका लो बन चुका है, क्या मेरा 1347 का, ठीक है, बाकी, से तो मतलब इने, Candle आप देखेंगे, तो आप देखेंगे, पिछले चार ट्रेडिंग सेंं का जो है closing red हुआ है एक trading session आपको थोड़ा सा green दिख रहा है बट वो किसी काम का green नहीं है क्यों आप मैं दिखा दूँ आपको लेकि एक red ये बना bullish, bullish red का हूँ, sorry, bullish नहीं खूँगा strong bearish red और दूसरा red ये बना, ये भी एक अच्छे खासे body को लेकर red बना था उसके बाद आप देखें कि तीसरी candle जो बनी थी ये close to green में हुई, लेकिन जो इसका sentiment है, वो red वाला ही था candle जरू green बनी, बट ये sentiment इसका red वाला ही था, तो ये भी हम ready मानेंगे उसके बाद आप देखेंगे, ये candle बनी आपकी ये भी अच्छी खासी red candle है, उसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पे जब आज का trading session में बाजार जो है, यहाँ पे open हुआ, इस जगे पे open हुआ, buyers इसको खीच के उपर ले गए, ठीक है, approximate जहां तक है आप देखेंगे, इस candle के बाद आप देखेंगे, इतना बड़ा gap down पुला, और आज भी आप देखेंगे, यहाँ gap down पुला, तो आप देखेंगे, पिछले 5 दिनों से market जो है, वो gap down पुल रहा है, sentiment इतने हाई है selling के, चलिए 15 मेंट के चार्ट पे आते हैं, थोड़ा सा देखते हैं, कि हम अगली planning क्या कर सकते हैं, अगले trading session के लिए, बाकी हमने जो पिछली planning मनाई थी, selling के side में, मैं ज्यादा तर मैं यही सोच रहा थी, कि मैं selling का trade लूँगा, तो first trade मैंने लिया था, उसमें selling का ही मैंने लिया, बट वहाँ पे क्या हुआ, बाजार ऊपर जाने लेगा, तो वहाँ पे मेरा stop loss अगरी नहीं रुका मैं, 2-3 मिनिट में ही निकल के भाग गया मैं, ज्यादा देर इस options में ज्यादा देर रुपने वाला जंजट नहीं पहलता है, ठीक है, चलिए, तो अभी आते हैं 15 मिट के चार्ट पे, और देखते हैं, कैसे हम प्लान करेंगे, next trading session में, चलिए, तो 15 मि देखे, पिछले दे में बाजार खुला था, प्रीवियस की बात कर रहा हूँ, आज तो हमारा चार तारी था, तीन तारी की बात कर रहें, यहाँ पर opening होई, यह high इसका था, और यहाँ पर इसका low लग गया था, ठीक है, यह low था, सॉरी, हमारा यहाँ यह high था, ठीक, और य बाजार पहले उपर की तरफ कुछ जुआ, बट, sellers ने इसको दबा दिया, लेकिन फिर भी दीरे-दीरे, buyers इसको उपर लेके जा रहे थे, एक छोटा सा पंदर में पर प्राइजक्शन आपको दिख रहा है, ठीक है, प्राइजक्शन आप देखेंगे तो यहाँ पर, थोड तो आस-पास बजार गया, और यहां से एक, आप देखेंगे, बेरिस केंडल बनाई, और पंदर मिनट में आप देखेंगे, एक इतनी बड़ी big bar setup जिसको कहते है, big bar setup यहाँ पर बना था, ठीक है, तो पंदर मिनट में अगर आपको यह दिख रहा था, यह इतनी बड़ी candle यहां पर देखेंगे यह जो इतनी बड़ी केंडल आपकी यह बनी और यह जैसे ही क्लोज हुई आपको एक तम दिमाग में बैठा लेना था कि भाई आप तो नेक्स टेड़ में जैसे ही नेक्स केंडल ओपन होगी तुरंट ट्रेड ले लेना है अधिक यह जैसे ही आप यहां पर देखते यहां से इस जगह से और उस जगह का क्या मुमेंट कितनी कितना आंतर है आप यहां पर इंट्री करते यानि लगभग हो जाता आपका 855 में इंट्री करते और यह आटटव पेशन में इंट्री और 970 यानि अगर आप 970 875 यहां पर यहां पर लगाते तो आपको बहुत आराम से चेल करना पड़ेगा तब यह बड़ा एसल आप लेंगे तो थोड़ा सा वेड़ कर सकते हैं भाट दो चोटे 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 चोटे SL लेंगे तो थोड़ा सा क्या है न हम ज्यादा दिर बैठ रही सकते हैं यहाँ अब देखें यह candle बनी यह pullback बना था लेकिन sustain नहीं हुआ अब यह जो setup था यहाँ पे चोटा SL के साथ मिल जाता आप देखेंगे यह में के नीचे दोनों प्लोज हो रहे थे तो यहाँ पे प्लान हो सकता था चलिए यह सब तो आज का था अब हम नेक्स ट्रेडिंग सेशन में क्या करेंगे वो देखते हैं अब ही क्या हुआ बाजार यहाँ पे आके close हो गया इस जगह पे यह नया low लगाया इसने नया नहीं कहेंगे पीछे के समय में low लग चुका है बट अपना high एक नया high बनाने के बाद यह नया low है ठीक है तो यह low लगभग 400 के आसपास का है 55460 के आसपास का है और closing लगभग 460 के आसपास हो गई है तो chances जादा है कि यहाँ से थोड़ा सा breakdown फिर होगा और यह बाजार 51,000 तक जाने का पूरा प्रयास करेगा यह लेकिन यहाँ अगर इस closing के आसपास open होता है तो थोड़ा सा समल के काम करेंगे क्योंकि यहाँ से बाजार हो सकता है जो buyers हैं वो इसको push करें उपर की तरह उसके बा तक बाजार जा सकता है अगर gap down होगा gap up का भी एक प्लान सोच लेते हैं अगर gap up में उपर resistance बहुत सारे है gap up अगर 300-400 point का होता है तब तो कोई फाइदा है हमारा एक resistance है जो यहाँ पर बाजार ने पिछले आज के ट्रेंडिक सेशन में दिया है तो यह एक resistance होगा तो यहाँ तक का moment हम पा सकते है लेकिन कब आएंगे जब gap up होगा और gap up के बाद बाजार one side moment होगा one side moment का मतलब पहली 15 minute की candle अच्छी खासी bullish green में close होगी तो चीक है अब एक ही बार में एक ही मिनट में वहाँ पहुंच गया तो अलग बात है उसका नहीं कुछ कह सकते लेकिन 15 minute की candle अच्छी खासी close हो और एक price action बनता हुआ जाएगा तब बाकि range में खुल green यानी call side में जाना पसंद नहीं करूँगा ठीक है यहाँ पे भी मैं पिछले trading session में मैंने कहा था कि put side का ही trade में प्लान करूँगा वो अलग बात है मेरा stop last rate हुआ क्योंकि थोड़ा सा बाजार उपर गया था लेगिन फिर दोसरे second meeting में आप देखेंगे 12 बचे के बाद एक like it